दोस्तों, यदि आप बिहार के किसी भी संस्थान से पढ़ाई करते हैं और यदि आपने प्री मैट्रिक या पोस्ट मैट्रिक स्कालरशिप के लिए आवेदन किया था, चाहे वो नेशनल स्कालरशिप के पोर्टल से किया हो या bihar post matric scholarship के पोर्टल से किया हो, तो आप में से काफ़ी सारे कैंडिडेट का ये कमेंट भी आते हैं कि सर हम लोग का पेमेंट कब होगा। बहुत सारे कैंडिडेट का पेमेंट पेंडिंग है, कहीं उनका आवेदन किसी अलग स्तर पर पेंडिंग है। ये सब जानकारी आप जब स्टेटस देखते हैं तो वो देखने को मिलता है। फिलहाल अभी पेमेंट को लेकर अभी एक काफ़ी बड़ी अपडेट दी गई है कि जो भी स्कालरशिप की अब राशि मिलेगी, इसमें बिहार में बड़ी संख्या में कॉलेज फर्जीवाड़ा पाया गया है। मतलब क्या है कि बहुत सारे कॉलेज में बच्चे पढ़ाई नहीं भी करते हैं, बच्चे के नामांकन नहीं भी है, फिर भी कॉलेज उनका जो आवेदन है लेती है और उनका स्कालरशिप की लाभ जो है दिलवाने में मदद करती है। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट है जो गलत तरीके से आवेदन भी करते हैं। तो इन सब चीज़ों को लेकर अभी अपडेट आई है कि ये राशि क्यों आपकी रोकी गई है, किस जिले में फर्जीवाड़ा कितने कॉलेज ने किया है, इसका भी लिस्ट आ चुका है। मैं इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी बताऊंगा, आपको बस इस वीडियो को अंत तक देखना है। पसंद आ तो इसे लाइक शेयर जरूर कर देना है और चाहते हैं इस प्रकार की लगातार अपडेट आपको मिलती रहे तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे भी इस प्रकार की जो भी अपडेट होगा मैं देने का काम करूँगा। फिलहाल स्क्रीन पर चलते हैं, पूरी अपडेट डिटेल में आपको समझाते हैं।
दोस्तों, अभी आप देख पा रहे होंगे हमारे सामने एक पेपर कटिंग है, इसके माध्यम से इस स्कालरशिप के बारे में पूरी अपडेट इन्होंने दिया है, जिसमें बताया है कि सूबे के 42 संस्थान छात्रवृत्ति फर्जीवाड़े में फंसे हैं। अब इसमें किस जिले में कितने संस्थान हैं उसके बारे में जानकारी दिया और मैटर क्या है वो समझ लीजिए। यहाँ पर बताया गया कि सूबे के 42 शिक्षण संस्थान संदिग्ध की सूची में है, यहाँ छात्रवृत्ति फर्जीवाड़े की जाँच होगी। केंद्र सरकार के जनजातीय कार्य मंत्रालय ने जांच का जो आदेश है वो दिया है। प्री मैट्रिक व पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना की समीक्षा में गड़बड़ी सामने आई है। समीक्षा जो बैठक हुई थी वो करीब 29 जुलाई 2024 को हुई थी। इसमें देखिए इन्होंने बताया है जो ये कुछ संस्थान है उसमें फर्जीवाड़ा हुआ है। ये प्री मैट्रिक पोस्ट मैट्रिक, जैसा कि आप जानते हैं बिहार में सिर्फ पोस्ट मैट्रिक चलाई जाती है, प्री मैट्रिक जो है नेशनल स्कालरशिप पोर्टल पर चलाई जाती है। तो ये जो बात कही जा रही है एनएसपी के पोर्टल के बारे में भी बताई जा रही है और बहुत सारे कैंडिडेट ये बिहार पोस्ट मैट्रिक अप्लाई किए हैं उसके बारे में भी है। तो ये दोनों पोर्टल से जो आवेदन किए हैं उसको लेकर यहाँ पर अपडेट दिए गए, क्योंकि यहाँ पर जांच को लेकर जो आदेश दिया है वो केंद्र सरकार दिया है और पोस्ट मैट्रिक स्कालरशिप कौन सा है वो राज्य सरकार की योजना है। तो ये भी ध्यान रखिएगा, ज़्यादा फोकस यहाँ पर एनएसपी स्कालरशिप को लेकर इन्होंने किया है। शिक्षा विभाग के निर्देशक ने 15 जिलों के जो अधिकारियों है इसको लेकर उनको जो निर्देशित है वो किया है कि इस जो जिला का जो सूची है उन पर थोड़ा सा नज़र रखिए और उनकी जांच प्रक्रिया को पूरा करें। बाकी यहाँ पर जिला का कुछ नाम बताया गया, जैसे बेगूसराय के एक कॉलेज है। वही बात करें भागलपुर के तीन कॉलेज है, दरभंगा के दो है, गया के दो है, कटिहार के बारह है, किशनगंज के तीन है, सुपौल के एक है, मधुबनी के दो है, मुजफ्फरपुर के पाँच है, नालंदा का एक है, पटना का एक है, पूर्णिया का दो है, सीतामढ़ी के सात संस्थान संदिग्ध सूची में जो है ये शामिल किए गए हैं, मतलब फर्जीवाड़ा वाला सूची में शामिल किए गए हैं। देश के विभिन्न राज्यों में आठ सौ तीस संदिग्ध संस्थानों की भी जांच कराई जा रही है। मतलब क्या है कि बिहार में ये संस्थान है, बिहार के अलावा 830 ऐसे संस्थान हैं उसकी भी जांच चल रही है। तो पूरा पूरी ये जो नोटिफिकेशन है एनएसपी को लेकर ये ज़्यादा बताई जा रही है, क्योंकि पोस्ट मैट्रिक सिर्फ अपने बिहार में ही चलता है, बिहार के अलावा भी बहुत सारे संस्थान में ये फर्जीवाड़ा चल रहे हैं। बाकी इन्होंने बताया है कि फर्जी अभ्यर्थी और फर्जी आवेदन पर छात्रवृत्ति लेने का जो मामला है वो सामने आया है। जांच पूरी होने तक भुगतान प्रक्रिया जो है रोक लगा दी गई है। तो इसकी प्रक्रिया एक तरह से समझिए कि अप्रॉक्स तीस दिनों तक चल सकता है, या हो सकता है इसको और भी बढ़ाया जाए तो 45 दिनों तक चल सकता है। अब इस बीच में आपको पेमेंट नहीं देखने को मिलेगा, चाहे वो एनएसपी का हो या bihar post matric scholarship का हो, क्योंकि यहाँ पर अगर एनएसपी में गड़बड़ी हुई है तो bihar post matric scholarship में भी गड़बड़ी हुई होगी। और शिक्षा विभाग को निर्देश दिया है तो ये बिहार सरकार के जो शिक्षा विभाग है उनको निर्देश मिला है कि आप इस चीज़ों को थोड़ा सा देखिए कि कहाँ क्या गड़बड़ी हो रही। तो दोनों स्कालरशिप का पेमेंट अभी कुछ दिनों तक आपको नहीं देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि मंत्रालय ने 830 संस्थानों की सूची साझा की है जो या तो फर्जी है या गैर परिचालन या छात्रवृत्ति के फर्जी मामलों वाले पाए गए थे। और ये मामला सीबीआई ने भी दर्ज किया है, क्योंकि सीबीआई के पास भी चला गया, क्योंकि पूरे देश में ही इस प्रकार की गड़बड़ी हो रही है। ये सिर्फ बिहार की बयालीस डाटा बताया है, आंध्र प्रदेश में भी यहाँ पर देखिए आठ ऐसे संस्थान पाए गए हैं, मध्य प्रदेश में पच्चीस है, गुजरात में चार है। ऐसे संस्थान है जो निजी संस्थानों को सूचीबद्ध करने की प्रगति U D I S E A I S H E code का सत्यापन, I N O S, S N O S व डी एन ओ का जैव प्रमाणीकरण शुल्क, कैंपिंग बाहरी राज्यों का अध्ययनरत संस्थानों का छात्र छात्राओं का जो सत्यापन है, आधार से जुड़ा बैंक खाते के माध्यम से छात्रवृत्ति का जो वितरण है समेत अन्य बिंदुओं का जो जांच है वो कराई जा रही है। आय एवं जाति प्रमाण पत्र जारी करने की जो प्रक्रिया है, डीबीटी पोर्टल पर डेटा साझा करने की जांच करनी है। तो ये कुछ प्रक्रिया है, इन सब बिंदुओं का जांच अच्छी तरीके से होगा। बाकी इन्होंने दो पॉइंट बताया है, कि केंद्र सरकार ने दिया जांच का आदेश, भेजा गया पत्र, प्री मैट्रिक व पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति में बड़ी गड़बड़ी जो है ये पाई गई है। तो ये एक तरीके से दोनों स्कालरशिप पर ये इफेक्ट पड़ सकता है। नेशनल स्कालरशिप का भी बहुत सारे कैंडिडेट को बेनिफिट मिलता है और बहुत सारे कैंडिडेट को पोस्ट मैट्रिक का भी बेनिफिट मिलता है। तो ये मामला जो है मैंने आपको स्पष्ट कर दिया कि दोनों स्कालरशिप को लेकर है। अभी कुछ दिन आपको पेमेंट नहीं देखने को मिलेगा, तो हो सकता है आपका भी कहीं ना कहीं जो संस्थान होगा आपको लगता है कि इसमें वो गड़बड़ी कर रही है, तो इसका कंप्लेन आप लोग भी कर सकते हैं। बहुत सारे संस्थान ऐसे हैं जो जेन्युइन बच्चों को स्कालरशिप तो उपलब्ध करवाते नहीं है और फर्जी वाले बच्चों को किसी तरीके से वो नामांकन लिए हुए हैं, पढ़ाई लिखाई करते नहीं, उनको बेनिफिट देते हैं। तो कहीं ना कहीं ये जांच प्रक्रिया होने के बाद ही अब आप सभी को पेमेंट प्रक्रिया पूरी कराई जाएगी।
साथियों, अभी आपने देखा, मैंने आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप समझाया कि क्या कुछ अपडेट आ रहे हैं। बाकी उम्मीद करता हूं आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।